Hello friends, welcome to homefoodrecipes. आज हम बनाएंगे व्रत उपवास में खा सके वैसे farali खट्टे चिल्ले। ये चिल्ले टेस्ट में बहुत ही अच्छे लगते हैं और उपवास में कई बार हम एक ही चीज़ खा खा कर बोर हो जाते हैं, तब कुछ नया ट्राई करना चाहते हैं तो आप ये चिल्ला ज़रूर बनाइएगा। इस चिल्ले को आप farali chatni या farali रायते के साथ सर्व कर सकते हैं या ऐसे भी ये बहुत ही टेस्टी लगते हैं। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले एक बाउल में हम एक कप farali आटा ऐड करेंगे। यहाँ पे मैंने जो 200 सौ एम एल वाला कप आता है वही लेवल करके farali आटा लिया है। farali आटे की रेसिपी आप मेरी चैनल पे जाके देख सकते हैं। अब इसमें हम ऐड करेंगे वन फोर्थ कप जितना खट्टा दही। ध्यान रहे दही हमें एकदम खट्टा लेना है और farali आटे की रेसिपी मैंने पहले ही चैनल पे दिखाई है, उसकी लिंक मैं वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी ताकि आप देख सकें। अब इसमें हम थोड़ा-थोड़ा करके पानी ऐड करेंगे और थोड़ा मीडियम हमें बैटर बना लेना है। मैंने यहाँ पे आधा कप पानी लिया है, वो सारा मैंने इसमें डाल दिया है। टोटल मैंने 100 एम एल पानी डाला है। तो पहले हम इसे मिक्स करके देख लेते हैं। ये जो बैटर है वो थोड़ा गाढ़ा है तो वन फोर्थ कप जितना पानी मैं इसमें और मिला दूंगी। टोटल मैंने 150 एम एल यानी कि पौना कप पानी यूज़ किया है एक कप farali आटे में। अगर आपका दही थोड़ा पतला होगा तो पानी का जो मेज़रमेंट है वो थोड़ा इधर उधर हो सकता है। और farali आटे में साबूदाना और मोरैया भी होता है तो वो भी थोड़ा पानी एब्जॉर्ब करते हैं, तो थोड़ा सा इसे मैंने लूज़ ही रखा है। अब इसके ऊपर हम एक प्लेट ढक देंगे और दो घंटे के लिए हम इसे गर्म जगह पे रख देंगे ताकि हमारा जो बैटर है वो थोड़ा सेट हो जाए। दो घंटे बाद इसे हम खोल लेंगे और इसमें हम बाकी की सामग्री ऐड करेंगे। तो मैंने यहाँ पे वन फोर्थ कप जितनी कद्दूकस की हुई लौकी ऐड की है और लौकी कद्दूकस करते वक्त जो उसका बीच वाला बीज का हिस्सा होता है वो मैंने नहीं लिया है। दो बड़े चम्मच जितना इसमें हम बारीक कटे हुए हरे धनिया ऐड करेंगे। आधा चम्मच इसमें हम कद्दूकस किया हुआ अदरक ऐड करेंगे। एक मीडियम साइज़ की बारीक कटी हुई हरी मिर्च ऐड करेंगे। आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे। अगर आप लाल मिर्च पाउडर नहीं खाते हैं तो आप काली मिर्च का भी यूज़ कर सकते हैं। एक से दो चुटकी इसमें हम हल्दी पाउडर डाल देंगे। अब स्वाद के अनुसार इसमें हम सेंधा नमक डाल देंगे। अब इन सारी चीज़ों को हम अच्छे से ही मिक्स कर लेंगे। अगर आप इनमें से कोई चीज़ नहीं खाते हैं तो आप उसे स्किप कर सकते हैं। और दो घंटे रखने के बाद हमारा जो आटा है वो पहले से भी ज़्यादा लूज़ हो, हो जाएगा, तो पानी की ज़रूरत लगेगी तभी हम इसमें मिलाएंगे। एकदम पतला हमें बैटर नहीं करना है। तो यहाँ पे बैटर की जो कंसिस्टेंसी है वो थोड़ी सी गाढ़ी है, तो इसमें हम एक से दो बड़े चम्मच जितना पानी और ऐड करेंगे। मैंने वन फोर्थ कप जितना पानी लिया है उसमें से हम आधा पानी इसमें यूज़ करेंगे और फिर इसे हम अच्छे से मिक्स करके देख लेंगे।
तो अब हमारा जो बैटर है वो चिल्ला बनाने के लिए एकदम परफेक्ट है, ज़्यादा पतला भी नहीं और ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं, उस तरह का मैंने बैटर रखा है। गैस पे मैंने पहले ही तवा गरम करने रख दिया था, उस पर हम इस तरह तेल लगा देंगे और फिर हमने जो चिल्ला का बैटर बनाया है उसमें से हम एक बड़ा लीडल भर के बैटर तवे पे फैलाएँगे। यहाँ पे मैं एक साथ तीन चिल्ले बना रही हूँ, अगर आप चाहे तो एक एक करके भी बना सकते हैं, लेकिन एक साथ तीन चिल्ले बनाने से ये थोड़े जल्दी बन जाते हैं। तो स्लो फ्लेम पे इसे हमें एक साइड से कुक होने देना है। चिल्ले के ऊपर मैंने दूसरी तरफ भी तेल लगा दिया है और तीनों चिल्ले बीच में से थोड़े थोड़े एक दूसरे के साथ अगर जॉइंट हो जाए तो हमें इसे कलछे से अलग करके दूसरी तरफ सावधानी से पलटा देना है। अचानक मैं ये जब चिल्ले बना रही थी तो लाइट चली गई थी, इसलिए लाइट आ जाने के बाद एक चिल्ला मैं आपको और बनाकर दिखाऊंगी ताकि आप सही तरह से देख सकें। तो आप देख सकते हैं कि पीछे से भी बहुत ही अच्छा लाइट ब्राउन कलर आया है हमारे चिल्ले में। तो दूसरी तरफ से भी हमें इसे स्लो फ्लेम पे कुक होने देना है। जब चिल्ले दोनों तरफ से अच्छे से सिक जाए तब हम इसे बाहर निकाल देंगे। आप देख सकते हैं पीछे से भी ये बहुत अच्छे सिके हैं। और अब मैं लाइट आने की राह देखूंगी, उसके बाद ही मैं आपको नया चिल्ला बनाकर दिखाऊंगी। 20 मिनट राह देखने के बाद लाइट आ गई है तो एक और चिल्ला मैं आपको बनाकर दिखाऊंगी। तो बैटर को अब हम सेंटर में डालेंगे क्योंकि अब हम एक ही चिल्ला बनाएंगे। चाहे तो आप इसे हल्का हल्का स्प्रेड भी कर सकते हैं, ऐसा करने से इसमें थोड़ी जाली भी पड़ेगी, लेकिन एक साथ अगर तीन चिल्ले बना रहे हो तब हम इसे स्प्रेड नहीं कर सकते हैं। तो जब ये एक साइड से लाइट ब्राउन हो जाए तो हम इस पर तेल लगा देंगे। तेल लगाकर सेकने से हमारे चिल्ले क्रिस्पी भी बनते हैं और तवे पे चिकप चिपकते भी नहीं हैं। तो अब हर तरफ से हमें इसकी साइड जो है वो इस तरह छुड़ा लेनी है और इसे दूसरी तरफ पलटा देंगे। जब दूसरी तरफ से भी ये सिक जाए तो इसे हम बाहर निकाल देंगे। आप देख सकते हैं कि बहुत ही अच्छा कलर आया है दूसरी तरफ से भी। और इतनी क्वांटिटी में टोटल छः मीडियम साइज़ के चिल्ले बनेंगे। फ्रेंड्स, अगर आपको आज की मेरी farali chille की रेसिपी पसंद आई हो तो मेरे वीडियो को लाइक और शेयर करके चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। सब्सक्राइब बटन के बाजू में जो बेल आइकन है उसे भी दबाएं ताकि आपको मेरे हर नए वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। और अगर आपको मेरा यही वीडियो गुजराती में देखना हो तो उसकी भी मैंने लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye.